ये वीडियो क्लिप किसी मूवी की नहीं बल्कि कल छब्बीस मार्च को यू एस के मैरीलैंड में बेस्ड बाल्टीमोर सिटी में हुए एक दुर्घटना की है. Baltimore Francis Scott Key Bridge से एक कार्गो शिप टकराई और इसके बाद जो हुआ वो काफी भयानक था. कुछ सेकंड्स में ही पूरी सैंतालीस ईयर ओल्ड bridge गायब हो गई. लेकिन ऐसा क्यों हुआ और यू एस प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने इंडियन क्रू की तारीफ क्यों की, इन सब की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगी. आप देख रहे हैं switch with me Simran. March छब्बीस को यू एस के बाल्टीमोर में बना सैंतालीस year old Baltimore Francis Scott Key Bridge ताश की पत्तों की तरह गिर गया जब उससे एक कार्गो शिप टकराई. इस हादसे के बाद छह लोग मिसिंग हैं और इनकी मौत की आशंका लगाई जा रही है. छब्बीस मार्च सुबह डेढ़ बजे एक सिंगापुर फ्लैग कार्गो शिप जिसका नाम डाली था वो बाल्टीमोर bridge से टकरा गई after an unprecedented power failure in the ship. Now as per media reports, ये कार्गो शिप जब बाल्टीमोर पोर्ट से रवाना हुई थी तभी the vessel lost propulsion and soon after that there was a complete blackout on the ship. टकराने से ठीक पहले ही शिप के पायलट ने मे डे कॉल जारी कर दिया था. मे डे कॉल का मतलब है इमरजेंसी रेडियो कम्युनिकेशन या एक डिस्ट्रेस सिग्नल जारी करना. मैरीलैंड के गवर्नर वीज मूर ने इस क्रू की तारीफ करते हुए कहा कि ये रियल हीरोज हैं क्योंकि इन्होंने कई लोगों की जान बचाई है इस हादसे का सिग्नल देकर. Now as per reports, last year Baltimore bridge पर करीबन सात लाख पचास हजार गाड़ियां गुजरी थी. आपको बता दें जिस वक्त ये हादसा हुआ था तब bridge पर कुल आठ लोग मौजूद थे. दो लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है जिसमें से एक बिल्कुल ठीक है और दूसरी की हालत गंभीर बताई जा रही है. वहीं छह लोग अभी भी मिसिंग हैं जिनके बचने की उम्मीद नहीं है due to the freezing temperature in the Patapsco river. इस कार्गो शिप को सिनर्जी मरीन ग्रुप मैनेज कर रही थी and it was owned by Grace Ocean Private Limited. ये कार्गो शिप यू एस के बाल्टीमोर पोर्ट से श्रीलंका के कोलंबो जा रही थी. इस शिप में बाईस लोगों की क्रू थी और ये सभी इंडियन ओरिजिन के थे. फॉर्चुनेटली इस हादसे के बाद किसी भी क्रू मेंबर को कोई इंजरी नहीं पहुंची है. लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यही सेम शिप दो हज़ार सोलह में बेल्जियम के एंटवर्प पोर्ट में एक इंसिडेंट का शिकार हुई थी. ग्यारह जुलाई दो हज़ार सोलह को कंटेनर शिप डाली पोर्ट के एक सिरे से टकरा गई थी while trying to exit the North Sea container terminal. उस समय जांच पड़ताल के बाद शिप की स्ट्रक्चर में फॉल्ट पाया गया था and it was declared unfit for sailing. Belgium में हुए इस हादसे के बाद शिप को डॉक में ही रखा गया था for repair work. U S president Joe Biden ने इस हादसे पर गंभीरता दिखाते हुए भारतीय क्रू का धन्यवाद किया है कि उनकी समझदारी से कई जानें बच गई और साथ ही फ्रांसिस bridge के रिकंस्ट्रक्शन के लिए फंड्स पास करने का भी ऐलान किया है. आपको बता दें, this bridge has been named after the famous poet फ्रांसिस स्कॉट की, जिन्होंने अमेरिका का नेशनल एंथम भी लिखा था. साथ ही the U S Federal Transportation Safety Agency ने कहा है कि वो अपनी इन्वेस्टिगेशन जल्द शुरू करेंगे regarding the safety record of the ship, its design and construction. इस पूरे हादसे से वर्ल्ड वाइड लॉजिस्टिक बिजनेस पर एक बड़ा असर पड़ा है. लोग इसे लॉजिस्टिक वर्ल्ड का एक नाइटमेयर भी बता रहे हैं. ईस्ट कोस्ट के तहत Baltimore bridge का बंद होना इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस को बुरी तरह से हैम्पर करेगा for the upcoming months. Port of Baltimore America की टॉप इंपोर्ट एक्सपोर्ट पोर्ट है for cars and light trucks. Last year the port handled eight lakh forty seven thousand one fifty eight cars and light trucks according to the data from the port. Now, it was the thirteenth consecutive year that Baltimore Port led all U S ports in the import of cars and light trucks. लेकिन अब ट्रेड रूट को डाइवर्ट कर दिया गया है. आगे Baltimore पे क्या कुछ अपडेट्स होगा वो सब कुछ आपको कहीं और नहीं, Switch पर ही मिलेगा, तो Switch को फॉलो कर लें.